नमस्कार दोस्तों, मैं हूं doctor Neera Bhan, gynaecologist, obstetrician and laparoscopic surgeon with around 35 years of experience. आप में से जिन लोगों के लिए fibroid की surgery का डिसीजन हो गया है, आज इस वीडियो में उनके लिए सर्जिकल ऑप्शंस के बारे में हम चर्चा कर रहे हैं। ब्रॉडली स्पीकिंग, fibroid की surgery दो प्रकार की होती है। पहली चीज़ जिसमें केवल fibroid निकालते हैं और दूसरी जिसमें पूरा यूट्रस निकालते हैं। केवल fibroid निकालने वाले ऑपरेशन को myomectomy कहते हैं। Myoma या leiomyoma fibroid का दूसरा नाम होता है। तो मायो मतलब fibroid, एक्टमी मतलब निकालना। जैसे कि अगर ये fibroid यहाँ पे हमने दिखाया है, अगर हम सिर्फ इसको स्कूप आउट करके निकाल दें तो वो myomectomy होगी, पर अगर ये पूरा यूट्रस निकालें तो उसको hysterectomy या यूट्रस रिमूवल ऑपरेशन कहते हैं। पहली चीज़, myomectomy किस किस तरह से हो सकती है? तीन तरीके से। पहली चीज़ हिस्ट्रोस्कोपिकली, दूसरा पेट के दूरबीन या लेप्रोस्कोपिकली, और तीसरा पेट के ज़रिए open चीरे वाली surgery यानी कि open myomectomy. Hysteroscopic myomectomy में हम आपको बेहोश करके नीचे सर्विक्स के थ्रू एक दूरबीन हिस्ट्रोस्कोप डाल के fibroid को स्कूप आउट कर लेते हैं। ये केवल सबम्यूकस fibroids जो कि यूट्रस की कैविटी के अंदर है और छोटे हैं आकार में, उसमें किया जा सकता है। पर अगर वो बड़े हैं और पूरी यूट्रस के में बाहर तक आ रहे हैं, या फिर अगर वो यूट्रस की वॉल में है, इंट्राम्यूरल है या सब सीरस यानी कि बाहर की तरफ है, तो उन्हें हिस्ट्रोस्कोप के ज़रिए नहीं निकाल जा, निकाल सकते। फिर आपको पेट के ज़रिए या तो लेप्रोस्कोपिकली निकालना है या open surgery से निकालना है। ये आपके डॉक्टर आपसे डिस्कस करेंगे। laparoscopic surgery में क्योंकि छोटे-छोटे इंसीजन्स होते हैं तो उसमें जल्दी हीलिंग हो जाती है, जल्दी भर जाते हैं टांके, कम दर्द होता है, जल्दी आपकी छुट्टी हो जाती है अस्पताल से और आप जल्दी आपके काम पे वापस जा सकते हैं। लॉन्ग टर्म में इसके साथ हर्निया के चांसेस भी कम होते हैं। पर myomectomy आप किसी भी साधन से करें, एक चीज़ ज़रूर है कि हम आपको पहले ही बता देते हैं कि आज हमने फ़र्ज़ करी यहाँ से fibroid निकाला, पर बाद में यूट्रस के किसी और हिस्से में fibroid हो सकता है, यानी कि रेकरेंस के चांसेस होते हैं।
इसलिए ये surgery केवल यंग लेडीज़ और गर्ल्स के लिए की जाती है जिनको आगे चल के यूट्रस कंजर्व रखने की ज़रूरत है बच्चे पैदा करने के लिए। जैसे कि अगर हमारे पास 20, 30 साल की लड़कियां आई जिनके पास बेबी नहीं है या एक ही बेबी है, उन्हें आगे बेबी चाहिए, तो फिर myomectomy उनके लिए अच्छा इलाज है। लेकिन अगर आपकी उम्र 40-45 साल है, आपकी फैमिली कंप्लीट है, तो फिर ऐसी surgery करा के जिसमें दोबारा बन सकते हैं fibroids, ज़्यादा प्रैक्टिकल सोल्यूशन नहीं है। उस सिचुएशंस में हम आपको पूरा यूट्रस निकलवाने का ऑपरेशन, जिसे hysterectomy कहते हैं, उसके बारे में बताएंगे। एक बार यूट्रस सारा निकल गया तो आपके ना तो बच्चे हो सकते हैं ना पीरियड्स होगा। सबसे बड़ा बेनिफिट है कि आपने परमानेंट सोल्यूशन fibroid की प्रॉब्लम से कर लिया, आपके दोबारा fibroids होंगे ही नहीं। ये मैंने यूट्रस रिमूवल ऑपरेशन विस्तार से एक और वीडियो में डिस्कस किया हुआ है। मैं आशा करती हूँ कि fibroid surgery को लेकर जो आपके ज़्यादातर डाउट्स थे वो क्लियर हो गए होंगे। अगर फिर भी आपके मन में कोई डाउट्स है तो नीचे कमेंट बॉक्स में डालिए, I shall try to answer them. और हम जल्दी ही आपको अगले वीडियो के साथ मिलेंगे।